Hey guys, welcome back to the Spice Clinic. तो चलिए आज हम एक बहुत ही इजी chocolate cake बनाते हैं। मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, आपको जो अच्छे प्रोफेशनल्स हैं उनकी बहुत सी वीडियोस यूट्यूब पे मिल जाएंगी, पर अब आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगी कि अगर आपको केक बनाने की ए बी सी डी भी नहीं आती ना, तो भी आप इस केक को बहुत इजीली बना पाओगे और घर पे ही एंजॉय कर पाओगे। देखिए इसकी लेयर्स देखिए, बहुत बढ़िया केक बनता है, ज़रूर ट्राई करें। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए बनाना शुरू करें। इसके लिए सबसे पहले मैंने दो बाउल ले लिए हैं। एक बड़े वाले बाउल को साइड पे रख दिया है, छोटे वाले बाउल में हम लोग ड्राई इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करेंगे। सबसे पहले मैंने ले लिया है एक कप मैदा। आप 200 ग्राम मैदा भी ले सकते हो। उसके अंदर डाले हैं दो टेबलस्पून कोको पाउडर के। उसके बाद हमने क्या करना है, इसके अंदर आपने डाल लेना है हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और हाफ ही टी स्पून आपने डालना है बेकिंग सोडा का। और इन सब चीज़ों को छान कर एक साइड पे रख देना है। और हमने वेस्टेज बिल्कुल नहीं करनी, जो ऊपर कोको पाउडर है उसको भी अच्छे से छान कर निकाल लेना। अब हम इसको साइड पे रख देंगे और दूसरा बाउल ले लेंगे। इसके अंदर हम डालेंगे अपने सारे वेट इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले मैंने डाला है हंड्रेड ग्राम्स ऑयल और साथ ही डाल दिए हैं दो टेबलस्पून बटर के। बटर आपका फ्रिज का ना हो, ये ध्यान रखें, थोड़ा सॉफ्ट वाला बटर होना चाहिए। और इसको अच्छे से हमने इस ऑयल के अंदर मिक्स कर देना है। अगर आपको हंड्रेड ग्राम्स का हिसाब ना आए तो ये आ, समझ लीजिए कि आपने हाफ कप ले लेना है ऑयल और दो टेबल स्पून लेना है आपने बटर। इनको अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर हमने डालना है एक कप मिल्क मेड का। ये मेरा घर का बनाया हुआ मिल्क मेड है, आप चाहें तो मार्केट वाला भी ले लेना। वैसे तो जो केक होते हैं ना मिल्क मेड के बिना भी बन जाते हैं, पर अगर आप मिल्क मेड डालोगे तो इसमें रिचनेस आती है और टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। इसको भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये आपका अच्छे से मिक्स हो जाए, अब हमने इसके अंदर अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने हैं। एक एक करके थोड़ा थोड़ा करके डालें, मतलब ये सोच लें कि हमने तीन बैचेस में इसको मिक्स करना है। इस तरह से इसको एक ही डायरेक्शन में बीट करते हुए जाएं और सेंटर से कट करते जाएं।
अब हमने सेकंड बैच डाल देना है। इसलिए मैं ना किसी इलेक्ट्रिकल बीटर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। इस तरह का विस्क तो सबके पास घर पे होता ही है। अगर बाई चांस आपके पास ये भी नहीं है ना तो आप कोई भी स्पैचुला ले सकते हो, उससे मिक्स कर लें। अब ये हमने ले लेना है लिमका। ये बिल्कुल ठंडा ना हो, ये ध्यान रखें रूम टेम्परेचर का लिया है। लिमका ना हो तो आपके पास कोक या पेप्सी जो भी हो वो लेना है। ये हमारा यूज़ होगा लगभग एक कप, पर पहले मैं आधा कप ले लेती हूँ ताकि हम जितना ज़रूरत हो उतना और निकाल लें। देखिए इसके अंदर लिमका डालते ही रिएक्शन होना शुरू हो गया है। इस तरह धीरे धीरे करके हमने आधा कप इसके अंदर अपना लिमका मिक्स कर देना है। उसके बाद मैंने बाकी का बचा हुआ अपना ड्राई मटेरियल भी इसके अंदर डाल दिया है। देखिए ये हमारा मिक्सचर काफ़ी गाढ़ा है, इसके अंदर थोड़ा सा और लिमका जाएगा। इसके अंदर जो हम ये कोक या लिमका डालना है ना, इसको स्किप मत करना, क्योंकि अगर आप नहीं डालते हो तो दूध भी डाल सकते हो, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर उस केस में हमें इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा की क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी। पर अगर आप इसके अंदर ये कोक या लिमका डालते हो तो आपका ये बहुत बढ़िया फूलेगा और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। इस तरह करके मेरा लगभग एक कप लिमका इसके अंदर कंज्यूम हो गया है। हो सकता है आपका एक आधा चम्मच कम लगे या एक आधा चम्मच ज़्यादा लगे। देखिए मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, मतलब फ्री फ्लोइंग रिबन की तरह नीचे गिरना चाहिए। अब मैंने एक टिन ले लिया है, उसके नीचे मैंने लगा लिया था बटर पेपर। आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप क्या करना, थोड़ा सा पहले ऑयल से ग्रीस कर देना, उसके ऊपर मैदा छिड़क के उसको सब तरफ घुमा लेना और इस तरह से टैप करके इसको 180 डिग्री पे मैंने 30 से 35 मिनट के लिए बेक कर लिया है। देखिए मेरे 35 मिनट हो गए हैं और मेरा केक कितना बढ़िया निकल कर आया है, बहुत ही सॉफ्ट बना है। पर इसको अभी ना मैं आपको पहले चेक करके बता देती हूँ। ये देखिए हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन आ रही है, इसका मतलब हमारा अच्छे से बेक हो गया है। और इसको हमने ढक कर रख देना है ठंडा होने के लिए। एक घंटा हो गया है, मेरा केक ठंडा हो गया है। मैं आपको इसको डीमोल्ड करके बता देती हूँ। इसको आराम से इस तरह से निकाल लें। अगर के पा, आपके पास ये वाला टिन ना है तो सिंपल टिन भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और अगर आपके पास घर पे ओटीजी भी नहीं है ना तो भी कोई बात नहीं, मैं उसके लिए भी आपको ऑल्टरनेट बता दूंगी। देखिए ये कितना सॉफ्ट बना है, Eggless केक है और इतना सॉफ्ट बनना बहुत बढ़िया तैयार हुआ है। मैं आपको इसकी लेयर्स भी कट करके दिखाती हूँ।
देखिए, अभी पहली लेयर निकलेगी, आपको पता चल जाएगा कि कितना बढ़िया बेक हुआ है। देखिए, इसकी जाली देखना और इसकी सॉफ्टनेस देखना। अगर आपके पास ओटीजी नहीं है ना तो आप क्या करना, एक आ, कोई भी कढ़ाई ले लेना, उसके अंदर नीचे नमक डालना है और एक स्टैंड रख देना है और इसको 10 मिनट के लिए पहले फुल आंच पे आपने गरम करना है ढककर। उसके बाद अपना केक वाला टिन टिन स्टैंड पे रख देना है और इसको 35 से 40 मिनट के लिए ढककर मीडियम आंच पे पका लेना है। देखिए इसकी लेयर्स देखिए कितना सॉफ्ट है ये, कितना बढ़िया, कितना स्पंजी बना है। इसको एक बार ज़रूर बना कर देखना। और फ्रेंड, वीडियो ज़्यादा लंबा होने की वजह से ना मैंने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, तो इसकी आइसिंग वाला पार्ट अभी नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी, तो उसको देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको पूरा वीडियो मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।